क्या आपको पता है कि GTFI में रियल गोश्ट भी है हाँ आपने विल्कुल सही सुना GTFI के माउंट गौडो पे ठीक रात के ग्यारा बज़े एक औरत की आत्मा भटकती है यह कौन है और यहाँ पे कैसे है यह सब के पीछे की स्टोरी में आपको इस वीडियो में बताऊंगा बज़े इस वीडियो को लाइक और हमारे गेम उसाइड यूटूब चैनल को सब्सक्राइब करो अभी हमारे माउंट गौडो पे और इस जगह की लोकेशन में आपको मैप में दिका रहा हूँ ठीक इस जगह पे आओ अगर आपको भी एक्सपिरेंस करना है यह भूतनी को तो फिलाल अभी बज़ रहे दस बच के पाच मिनिट और जैसे ही ग्यारा बज़ जाएंगे ना तो ठीक हमारे सामने वो औरत की आत्मा प्रकड हो जाएगी भाई मेरी तो बहुत भटरी है बे टैन नाइन एट सेवन सीक्स फाइन फोर थ्री टू वन जीरो ओ भाई साब कत खतरनाक वे और मैं आपको बता दू कि ये गोस हमरे साथ कुछ भी गलत नहीं करती है बस बीच बीच में जोर से डर रहाओं ने आवाज निखल के चिल्लाती है और गाईज ये जितनी खतरनाक दिखने में ना उससे कई इंट्रेस्टिंग और दर्दनाक इसके पीछे की स् निपती जॉन क्रेंडली के साथ खुशी-खुशी सान एंडर स्टेट में रहती थी जॉन एक एक्टर के साथ साथ स्टन्ट में भी था जो कि हमेशा से चाता था कि वो इसी कोई अपना करियर बनाए और बेटर ऑपरचनिस के लिए अपने वाइफ के साथ लॉस एंट और जाए बट जॉलिन इसके बिल्कुल खिलाफ थी वो के थी थी कि मुझे अपने बुढ़े माबाप को संभालना है मैं नहीं आ सकती और ये टॉपिक को लेके उन दोनों में बहुत जगड़े होते थे फिर एक दिन शाम के टाइम जॉन और जॉलिन मां उन गॉड़ो पे कोई नहीं मानता और दोनों के बिच में बहुत तेल जगड़ा होता है फिरीन सब में जॉन गुसे में आके जॉलिन को लाते गुसे मार के पहाड़ी से नीचे धका मार देता है और वहां से भाग जाता है और पहाड़ी के नीचे गिरने के वैसे जॉलिन को बहुत सारे चो भी फोन या लैप्टॉप में www.whokillleonarajohnson.com सर्च करोगे तो एक आर्टिकल खुलेगा उसमें इसमें प्लेयर पे क्लिक करोगे ना तो नीचे एक और आर्टिकल मिलेगा और उस पे लिका रहेगा अनादर वाइनवुड मिस्ट्री ब्लड ऑन रॉक्स डिट शी फॉल और श फाइफ थी और मैं तो उसे बहुत प्यार करता था भला मैं क्यों उसे मारूंगा और एक्सिडन का नाम लगा के वह वहाँ से भाग जाता है लेकिन जॉलीन के पिता का उसके उपर बिल्कुल भी विश्वास नहीं होता है वो पुलिस से यही रिक्वेस्ट करता है कि प्ली एक बात बताऊ जॉक जॉक जॉन का निकनेम होता है जो कि क्लियरली इंडिकेट करता है कि जॉन ने ही जॉलीन का मर्डर किया है और यह आत्मा ठीक 12 बजे इस माउन गॉड़ पहाड़ी से चली जाती है आई होप जॉलीन को जल से जल जस्टिस मिले तो कैसी लगी आपको यह स्टोरी ऐसे बहुत सारे इस्टर एक्स फैक्ट्स तेयरी से जीटियो फाइं में और आपको यह सब देखने में इंट्रेस्ट है तो फटफट से इस वीडियो को लाइक और हमारे चैनल गेमों साइट को सब्सक्राइब करना मत बुलना मिलते है फिर और एक इसे नए ए गजय को लाइब को यह सुट है उवीडियो को लाइब को लाइब को लाइब के इसागन एक्टाव लाइब को लाइब।